जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और चलिए कल के प्रश्नों के रिवीजन के साथ में आज के इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में पहली बार विश्व प्लास्टिक सर्जरी दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 15 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस देश ने 60 मेगावाट के तैरते हुए सोलर पावर प्लांट का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया सिंगापुर ने। ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस रेलवे स्टेशन के ऊपर 5 स्टार होटल जैसी सुविधाओं की शुरुआत की गई? तो इसकी शुरुआत हुई है गांधीनगर कैपिटल रेलवे स्टेशन पर, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में भारत ने किन देशों के साथ नौसेना अभ्यास एक्सरसाइज शील्ड में हिस्सा लिया है? तो यह एक वर्चुअल एक्सरसाइज थी जिसमें हमने मालदीव और श्रीलंका के साथ हिस्सा लिया, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में एएफसी महिला क्लब चैंपियनशिप 2020-21 के लिए किस महिला फुटबॉल क्लब को नामित किया गया? तो इसका नाम है गोकुलम केरल फुटबॉल क्लब, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में कौन से राज्य या यूटी ने किसानों की आय को दुगना करने के लिए बागवानी सप्ताह को लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया जम्मू और कश्मीर की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन हमारा ए होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने बाइक टैक्सी सेवा का अनावरण किया है? तो इसका अनावरण अभी किया गया कर्नाटक की सरकार द्वारा। ऑप्शन हमारा बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस केंद्रीय मंत्री ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के ऊपर आधारित एक शिकायत विश्लेषण ऐप सीपी ग्राम्स को लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने, यानी कि ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस राज्य या यूटी की सरकार ने रियल टाइम बस ट्रैकिंग सेवा के लिए गूगल के साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता किया दिल्ली की सरकार ने। ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज 14 शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो इनका नाम है बाबर आजम, पाकिस्तानी टीम के कप्तान हैं। ऑप्शन हमारा ए होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति ममनून हुसैन का निधन हुआ है? तो ये पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे। ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न था कि जुलाई 2021 में सुरेखा सीकरी का निधन हुआ, वे प्रसिद्ध कौन थी? तो ध्यान रखिएगा ये एक प्रसिद्ध अभिनेत्री थी। ऑप्शन हमारा बी होगा यहाँ पर करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Unacademy के ऊपर इस समय आपका मेगा सब्सक्रिप्शन का ऑफर चल रहा है, यानी कि अगर आप SSC कैटेगरी में एक साल का सब्सक्रिप्शन परचेज करते हैं तो आपको यहाँ पर छः महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिलेगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको पूरे एक साल का सब्सक्रिप्शन मुफ्त मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे KV10 तो इससे आपको 10% का डिस्काउंट Unacademy की तरफ से मिलेगा। बाकी जो भी प्राइस आप यहाँ पर पे करने वाले हैं उस प्राइस के ऊपर आपको यहाँ पर 10% का कैशबैक मेरी तरफ से दिया जाएगा। तो आपको मेरा नंबर टेलीग्राम पर मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी कोर्स के ऊपर यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट आप प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इतना डिस्काउंट आपको किसी भी कोड के ऊपर Unacademy पर नहीं मिलेगा। Unacademy पर आज भी मेरी दो क्लासेज हैं। पहली क्लास में हम लोग ग्रुप डी के सेट नंबर 81 को डिस्कस करेंगे, जो कि साढ़े तीन बजे क्लास होगी। दूसरी क्लास आज आपकी साढ़े सात बजे है, जिसमें हम लोग घटना चक्र से जुड़े हुए जो भी आपके वर्ल्ड ज्योग्राफी के क्वेश्चन हैं उनका रखेंगे एक लाइव टेस्ट। तो लाइव टेस्ट वाले क्लास की लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगी, उसके ऊपर क्लिक करके आप उस लाइव टेस्ट में हिस्सा ले सकते हैं। और आज हमारा है संडे, तो आज के दिन Unacademy पर आपको फ्री सब्सक्रिप्शन लूटने का मौका मिलेगा। बस आपको नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी उसके ऊपर क्लिक करके इसमें एनरोल कर लेना है। हर संडे को SSC कैटेगरी में आपका यहाँ पर कॉम्बैट होता है। अगर आपकी रैंक यहाँ पर टॉप 500 के बीच में आती है तो Unacademy पर आप SSC एग्जाम के लिए पूरी तरीके से फ्री सब्सक्रिप्शन जीत सकते हैं। तो ये ऑफर सिर्फ आपके लिए है। अगर आपसे कोई कोड पूछा जाएगा तो आप इंटर करिएगा कोड KV10। चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि हर साल विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि बात हो रही है world international day of justice की। ये दिवस हर साल होता है 17 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अब ये दिवस हर साल 17 जुलाई को मनाया क्यों जाता है? दरअसल इसी दिन 1998 में 120 देशों के द्वारा जो रोम कानून है उसको स्वीकृति दी गई थी और उस कानून के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय की की गई थी स्थापना। तो इसके स्थापना दिवस को चिन्हित करने के लिए और जो भी हमारे अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के कार्य हैं उनको चिन्हित करने के लिए ये दिवस हर साल मनाया जाता है 17 जुलाई को। ध्यान रखिएगा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है, इसके अलावा जो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय है, दोनों का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा द हेग में। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस देश के द्वारा नए क्वाड समूह के गठन की घोषणा की गई? तो ये घोषणा की है अमेरिका की सरकार ने, यानी कि जो बाइडन ने। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ये मामला है क्या, थोड़ा आइए समझते हैं।
आप सभी को पता होगा कि अफगानिस्तान नाम का जो देश है, अफगानिस्तान देश में आपको अमेरिकी सेना देखने को मिलेगी। अमेरिका की सरकार ने ये कहा है कि हमारी जो सेना अफगानिस्तान में इस समय पीस कीपिंग मिशन में काम कर रही है, उसको जल्दी ही हम लोग बुला लेंगे। आप सभी को ये भी पता होगा कि तालिबान ने इस समय पूरा धमाल मचा रखा है अफगानिस्तान में, और हो सकता है आने वाले कुछ समय में अफगानिस्तान के ऊपर हो जाए तालिबान का पूरी तरीके से कब्जा। तो इसीलिए अमेरिका के द्वारा अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के साथ में मिलकर के क्षेत्रीय कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए एक नए क्वाड समूह का गठन किया गया है। और आपको ध्यान रखना है कि एक क्वाड समूह हमारे पास में पहले से है, जिसमें आपके ऑस्ट्रेलिया शामिल है, जापान शामिल है, भारत शामिल है और है यूएसए। तो दोनों क्वाड समूह के बारे में आपको याद रखना है। कोशिश यहाँ पर अमेरिका की ये है कि जो आपके अफगानिस्तान में इनस्टेबिलिटी है उसको ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए, यानी कि स्टेबिलिटी लाने के लिए पाकिस्तान की यहाँ पर ली जाए मदद, और इसीलिए नए क्वाड समूह में इन्होंने पाकिस्तान को भी किया हुआ है शामिल। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने इकोनॉमिक वीकर सेक्शन कैटेगरी के जो लोग हैं उनके लिए 10% आरक्षण की घोषणा कर दी है? तो ये घोषणा की है आंध्र प्रदेश की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को ये पता होगा कि हमारे देश में चाहे ओबीसी कैटेगरी के लोग हों, एससी कैटेगरी के लोग हों, एसटी कैटेगरी के लोग हों, उन सभी के लिए आरक्षण का प्रावधान आज़ादी के समय से ही है। लेकिन यहाँ पर सरकार ने 2019 में हमारे संविधान में किया था एक संशोधन। संशोधन किस नंबर का था? तो ध्यान रखिएगा 103वें नंबर का संविधान संशोधन था। और इसके माध्यम से सरकार ने यह प्रावधान किया था कि जो भी हमारे इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लोग हैं, विशेष तौर पर वह लोग जो कि ओबीसी, एससी या एसटी कैटेगरी में नहीं आते हैं, उनको हम देंगे 10% आरक्षण। तो अभी आपके आंध्र प्रदेश की सरकार ने यहाँ पर 10% के ईडब्ल्यूएस आरक्षण की घोषणा कर दी है। अच्छा, परीक्षा में कई बार यह भी पूछा जाता है कि पहला राज्य कौन था जिसने ईडब्ल्यू का आरक्षण दिया था, तो ये दिया था गुजरात की सरकार ने। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखना है। 103वें संविधान संशोधन 2019 के द्वारा इसे संविधान में जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2021 को लॉन्च किया है? तो ये जो नीति है इसे लॉन्च कर दिया है महाराष्ट्र की सरकार ने, यानी कि हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो महाराष्ट्र की सरकार का ये टारगेट है कि वर्ष 2025 तक हमारा जो राज्य होगा वह पूरे भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों का होगा सबसे बड़ा निर्माता, यानी कि हमारे देश में जिन राज्यों में भी इलेक्ट्रिक वाहन का निर्माण होगा उनमें से सबसे ज़्यादा निर्माण होगा आपके महाराष्ट्र में। तो पहला टारगेट तो इनका ये है।
दूसरा टारगेट इन्होंने रखा है कि 2025 तक जो यहाँ पर कुल आपके वाहन होंगे, यानी कि मान लेते हैं कि 100 वाहन टोटल आपके महाराष्ट्र में होंगे, तो इनमें से 10% कम से कम इलेक्ट्रिक वाहन होने चाहिए। ऐसा यहाँ पर टारगेट है महाराष्ट्र की सरकार का। और इसीलिए जो पर्यावरण मंत्री हैं राज ठाकरे, उनके द्वारा नई इलेक्ट्रिक वाहन नीति को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। दरअसल इन्होंने एक लॉन्च किया था 2018 में, तो उसी को एक बार फिर से इन्होंने रिवाइज कर दिया है और यहाँ पर फिर से इसको लॉन्च कर दिया है। इसके अंतर्गत जो भी आपके इलेक्ट्रिक वाहन होंगे, इनके ऊपर ना तो कोई रोड टैक्स लगेगा और ना ही इनको रजिस्ट्रेशन के लिए कोई शुल्क देने की आवश्यकता होगी। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य में हरेला त्यौहार मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, हरेला नाम का जो त्यौहार है ये अभी मनाया गया है उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देखिए, मानसून का सीजन इस समय चल रहा है और मानसून सीजन के दौरान जिस दिन आपके सावन माह की शुरुआत होती है उसी दिन उत्तराखंड राज्य में हरेला नाम का त्यौहार मनाया जाता है। हरेला से आप समझ भी सकते हैं कि हरियाली से ये जुड़ा हुआ त्यौहार है। तो पर्यावरण संरक्षण के साथ साथ यहाँ पर इस अवसर पर पौधारोपण का कार्यक्रम भी चलाया जाता है, यानी कि नए पौधे यहाँ पर लगाए जाते हैं। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो हमारा ऋग्वेद है उसमें भी इस हरेला त्यौहार का उल्लेख किया गया है। इसके अलावा आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, जैसे ये हमारा जो हरेला है ये है मेल, अब इसकी जो फीमेल है यानी कि इसकी जो वाइफ है उसका नाम है हरेली। तो नीचे कमेंट में जरा ये बताइएगा कि इनकी जो वाइफ है हरेली, वे आपके किस राज्य में मनाई जाती हैं, तो उसका उत्तर आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में जो हमारे कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने किसानों के लिए किस ऐप को यहाँ पर लॉन्च किया है? तो इस ऐप का नाम है किसान सारथी। ऑप्शन हमारा सी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, ये जो हमारा ऐप होगा वह स्थानीय भाषाओं में उपलब्ध होगा, यानी कि जो भी हमारे किसान हैं अगर उनको कोई भी यहाँ पर जानकारी चाहिए होगी तो उस पार्टिकुलर जानकारी को वे अपने स्थानीय भाषा में इस ऐप के माध्यम से जान सकते हैं। तो हमारे जो कृषि कल्याण मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर जी, इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी के साथ साथ रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव के साथ में मिलकर के इस ऐप को लॉन्च किया है। तो ध्यान रखेंगे, ऐप का नाम है किसान सारथी। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में चीन के द्वारा किस वर्ष तक कार्बन न्यूट्रल होने की घोषणा की गई? तो चीन के द्वारा घोषणा की गई है कि 2060 तक ये हो जाएंगे कार्बन न्यूट्रल, यानी कि ऑप्शन हमारा डी होगा करेक्ट। अब देखिए कार्बन न्यूट्रल होने का मतलब क्या है। इसका सिंपली मतलब यह है कि जितना कार्बन यहाँ पर चीन निकालेगा उतने कार्बन का यहाँ पर उपचार कर लेगा, यानी कि जो नेट कार्बन आपका एमिशन है उसको कर देगा चीन जीरो वर्ष 2060 तक। चीन के द्वारा अभी आपके नए उत्सर्जन व्यापार प्रणाली को लॉन्च किया गया है। इसके अलावा चीन की जो भी कंपनियां हैं उनको ये निर्देश दिया गया है कि कार्बन उत्सर्जन को वे लोग धीरे-धीरे यहाँ पर करेंगे कम। दुनिया में अगर हम लोग सबसे ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन देश की बात करते हैं तो वह भी है चाइना। तो पहली बार कुछ अच्छी घोषणा चाइना की तरफ से हुई है कि 2060 तक ये हो जाएंगे कार्बन न्यूट्रल। राजधानी यहाँ की आपको मिल जाएगी बीजिंग में, भाई मास्को नहीं है, बीजिंग में राजधानी है, मुद्रा रेनमिनबी है, राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग और यहाँ के प्रीमियर हैं ले केकियांग। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने तमूलपुर नामक नए जिले के गठन की घोषणा कर दी है? तो ये इस राज्य का चौंतीसवें नंबर का जिला होगा। घोषणा इसकी की है असम की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। दरअसल अभी जो असम के आपके राज्य वित्त मंत्री हैं जिनका नाम है अजंता नियोग, इनके द्वारा फिजिकल डेफिसिट का जो बजट है पाँच सौ छियासठ करोड़ रुपए का, इसको अभी प्रस्तुत किया गया है। अब बजट में आपके कई सारे प्रावधान हैं। इसमें यह भी कहा गया है कि किसी भी प्रकार का कोई टैक्स यहाँ पर सरकार नहीं लगाएगी। इसके अलावा यह भी घोषणा की गई है कि जो असम में आपका बक्सा जिला है इससे अलग होकर के तमूरपुर जिले का गठन यहाँ पर किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा असम में अब कुल जिलों की संख्या हो जाएगी 34। अच्छा, नए जिले के गठन की बात हुई है तो इसी साल हमारे तीन राज्य ऐसे हैं जिन्होंने नए जिले का गठन किया है। एक तो आपका है तमिलनाडु, जिन्होंने मयिलादुथुरई नाम से एक नया जिला बनाया है। एक हमारा राज्य है जिसका नाम है कर्नाटक, कर्नाटक ने विजयनगर नाम से एक नया जिला बनाया है। और एक राज्य है आपका पंजाब, पंजाब ने भी एक जिला बनाया है, नाम मुझे इस समय उसका नहीं याद आ रहा है, मलेर थंगला या ऐसे कुछ करके नाम है। तो चलिए कमेंट में बताइएगा कि पंजाब का नया जिला हमारा कौन होगा। संगरूर से अलग करके पंजाब नया जिला बनाया है तो उसका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि किस राज्य ने, किस राज्य में भारत की जो पहली पॉड टैक्सी सेवा है इसकी शुरुआत की जाएगी? तो इसकी शुरुआत होगी उत्तर प्रदेश राज्य में, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अब उत्तर प्रदेश में आपको एक शहर मिलेगा जिसका नाम है ग्रेटर नोएडा। आप सभी को पता होगा कि जो यहाँ के बाबा जी हैं यानी कि योगी बाबा, उन्होंने ये घोषणा की थी पिछले साल कि नोएडा में आपके फिल्म सिटी का निर्माण किया जाना है। नोएडा में अगर आपको याद होगा तो एक हवाई अड्डा भी बन रहा है जिसका नाम है जेवर हवाई अड्डा। तो यहाँ पर जो आपकी भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा होगी ये इस फिल्म सिटी को जोड़ेगी जेवर हवाई अड्डे से, यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति जेवर हवाई अड्डे पर उतरता है और जल्दी से उसको पहुंचना है नोएडा फिल्म सिटी में, तो वो आसानी के साथ में इस पॉड टैक्सी सेवा के माध्यम से यहाँ पर पहुंच सकता है।
तो कुल मिलाकर के आठ सौ बासठ करोड़ की लागत से इसका निर्माण किया जाएगा और टोटल 14 किलोमीटर के लेंथ को ये करेगी कवर। अच्छा, पॉड टैक्सी क्या होती हैं? तो ये हमारी एक सुपरफास्ट ट्रेन के समान होती हैं। इस प्रकार से एक पॉड होता है जिसमें चार से पाँच लोग बैठ सकते हैं और ये बहुत ही कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा सकती है। तो ध्यान रखिएगा, नोएडा में इसका निर्माण किया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जो हमारे शिक्षा मंत्री हैं, इन्होंने किस मंत्रालय के साथ में मिलकर के S I A T P programme को लॉन्च किया है? तो ये जो प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया गया है जनजातीय मामलों के मंत्रालय के साथ मिलकर के, यानी कि ऑप्शन हमारा सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अब इसका पहले तो आपको पूरा नाम याद रखना है। S I A T P का मतलब है school innovation ambassador training programme, और इसके अंतर्गत सरकार का ये टारगेट है कि नवाचार, उद्यमिता, इसके अलावा जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं, इनके संबंध में हमारे देश में पचास हजार शिक्षकों को दी जाएगी ट्रेनिंग। और इसके लिए यहाँ पर जो हमारे दोनों मंत्रालय हैं, यानी कि शिक्षा मंत्रालय, जनजातीय मामलों का मंत्रालय, उन्होंने सीबीएसई और ए आई सी टी ई के साथ मिलकर के इस प्रोग्राम को यहाँ पर किया है विकसित। तो शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा जनजातीय मामलों के जो मंत्री हैं अर्जुन मुंडा साहब, इनके साथ में मिलकर के इसे लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने सीएम किसान मित्र योजना की शुरुआत की है? तो ये जो योजना है इसकी शुरुआत की है राजस्थान की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अब ये स्कीम है क्या, देखिए नाम से समझ सकते हैं, सीएम किसान मित्र ऊर्जा योजना। ऊर्जा का मतलब है कुछ इलेक्ट्रिसिटी से जुड़ा हुआ मामला है। तो यहाँ पर राजस्थान की सरकार ने ये कहा है कि जो भी हमारे किसानों को सिंचाई के दौरान बिल देना पड़ता है, उस बिल के ऊपर यहाँ पर राज्य सरकार के द्वारा दी जाएगी छूट। और यही हमारी है मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना, जिसको अभी राजस्थान की सरकार ने कर दिया है लॉन्च। राजधानी राजस्थान की जयपुर में है, सीएम है अशोक गहलोत साहब और यहाँ के राज्यपाल हैं कलराज मिश्रा। आखिरी प्रश्न है कि जुलाई 2021 में दानिश सिद्दीकी साहब का निधन हुआ है, तो ये हमारे प्रसिद्ध कौन थे? तो ध्यान रखिएगा, ये हमारे एक फोटो जर्नलिस्ट थे, यानी कि पत्रकार थे। ऑप्शन हमारा बी होगा यहाँ पर करेक्ट। दरअसल अगर हम लोग इनकी बात करते हैं तो जो हमारे विश्व प्रसिद्ध समाचार एजेंसी है राइटर्स, उसके ये पत्रकार थे। 2018 में इनको पुलित्जर पुरस्कार मिल चुका है। अच्छा, इनकी मृत्यु कैसे हुई है? तो आपको अभी मैंने ऊपर बताया कि अफगानिस्तान में इस समय तालिबान वालों ने धमाल मचाया हुआ है। तो अफगानिस्तान की जो सेना है और जो आपके तालिबान के आतंकवादी हैं, उनके बीच में एक हो रही थी लड़ाई, और उसी लड़ाई के दौरान ये रिपोर्टिंग कर रहे थे और यहाँ पर इनकी हो गई है डेथ। तो ध्यान रखेंगे, नाम इनका है दानिश सिद्दीकी, 2018 में इनको पुलित्जर पुरस्कार भी मिल चुका है। तो इस प्रकार से आज का करंट अफेयर यहाँ पर होता है समाप्त। अब आइए कल के प्रश्नों के उत्तर हम लोग जान लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न मैंने आपसे पूछा था कि विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये हर साल होता है 12 अगस्त को, जिस दिन विश्व युवा दिवस मनाया जाता है। तो दोनों आपको याद रखने हैं। सबसे ज़्यादा अगर हम लोग हाथियों की बात करते हैं तो 2017 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा हाथी आपको मिलेंगे कर्नाटक में। लेकिन अगर आपसे परीक्षा में ये पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा बंदी हाथी किस राज्य में है, तो आपका उत्तर हो जाएगा असम। अगला प्रश्न था कि चिरांग रिपू एलिफेंट रिजर्व आपको कहां पर देखने को मिलेगा, तो ये मिलेगा आपको असम राज्य में। आखिरी प्रश्न था कि सिंह भूमि एलिफेंट रिजर्व कहां पर है, तो ये आपको मिल जाएगा बिहार में। आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है कि हमारे देश की जो पहली बुलेट ट्रेन है ये किन शहरों के बीच में प्रस्तावित है। दूसरा प्रश्न है कि उत्तराखंड राज्य के नए सीएम कौन बने हैं। और आखिरी प्रश्न है कि बायो एशिया 2021 का आयोजन कहां पर किया जाना है। तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं। बाकी पिन कमेंट में आपको प्रोफाइल की लिंक मिल जाएगी, उसके ऊपर क्लिक करके आप यहां पर शाम वाली जो घटना चक्र के ऊपर आधारित विश्व भूगोल की क्लास है उसको भी कर सकते हैं ज्वाइन। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।